सो गाईज एज विलॉक ये बाक हीर के लिए व्लोग इन दर अम एन्बॉक्स करेंगे प्रोड़क को जो किया है पाव मैक्स का तो गाईज इतर अप लोग को इंस्टागराम आईडी देख रहे होगी जाके इस फॉलो कर पर इंस्टागराम पर तो यह प्रोड़क्ट पामक्स का है वेंग स्केल है पामक्स का बहुत अमेजन प्रोड़क है गाइस तो लिंक इन डिस्क्रिप्शिन बॉक्स बिलो जाके बाई करो साइट का भी लिंक है और एमाजॉन का भी लिंक है तो सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को इधर पाले ब्लॉक के अंगर हम प्रोड़क्ट अन्बॉक्स करेंगे यह पामक्स का बीसी एए 1.35 है हमारे पास तो इस अन्बॉक्स हैंगे स्पॉंसर वीडियो नहीं है तो चली शिरू करते हैं तो इस प्रोड़क्ट की MRP 5000 है और आप लोग को 1800 रुपीज में मिल रहा है डिस प्रोड़क्ट करके आप उसको डाउनलोड करके सब देख सकते हो क्या है कैसा है तो अभी चलो अन्बॉक्स करके और दूसरी चीज़ के आपको इदर एक QR-Code मिल रहा होगा जिसे आप फ्रोड़क्ट के लिंक को जाके आप डाउनलोड कर सकते हो तो चलीए शिरू करते है कुछ प्रोडक्ट ऐसा दिखता है तो कुछ प्रोड़क ऐसा दिख देख्टा है और यसको जल्दी से पलास्टिक के आप निकाल के दिखते हैं तो वो प्रोडक के फिनिशिंग की बात करें तो आगे ग्लास फिनिशिंग है आगे के साइड और पीछे ग्लॉसी टाइप फिनिशिंग है जाइस इधर की आप का QR कोड दिया हुआ है तो आप इधर से जाके आप डाउनलोड कर सकते हो एक प्रोड़क का लिंक रहेगा डिस्क्रिप्शिंग बॉक्स में अमजॉन का और यह लोग का एक परस्नल साइड भी है पामेशुटनेस.net करके तो आप उस पर भी जाके बाई कर सकते हो अमजॉन का भी लिंक रहेगा नीचे वो साइट का भी लिंक रहेगा नीचे जाके ब एक बार फट सा आप इजर स्क्रीन रिकॉर्डिंग देख रहा आपकी मैं दिखा रहा हूं तो यह आपका नाम फील्फिट है जबने ओपन किया आपको इजर से जाके अपना अकाउंट क्रियेट कर लेना है तो आपको जाना है लोग इन पर अकाउंट है तो इसको साइन अ पर जाके email id डालेना है पासवर्ड पास्ट और फिर उसके बाद आपको लोग इन कर लेना है उसके बाद आपका अप शुरू हो जाएगा और फिर आप इसमें वेट करोगे तो आपको यह आप में भी दिखेगा तो यह आप बहुत अमेजिन है आपको सब दिखेगा कि कित कितना कालोरीज है और एवरीथिंग बाउट या बोड़ीवेट तो गाइस जल्दी से जाओ बाई करो प्रोड़क्त को और में को कमेंट करके जरूर बताना कैसा लगा वीडियो सब्सक्राइब करें दिखेगा होगा जाके फॉलो कर इंस्टाग्राम पे सबसे पहले अपडेट्स इंस्टाग्राम पायता है यूट्यूब से पहले रो मीट्यू से ने नेक्स वीट्यू तिल दन गुट बाई झाल